नमस्कार, मैं डॉक्टर प्यूश बाचपई, मैं Medical Oncology Department मनिपाल अस्पताल दिल्ली में इस विभाग का विभाग अधिक्ष हूँ मैं आपको आज ये बताना चाहूँगा कि पिछले COVID की तीन वेवस में हम देख रहे हैं कि कही न कहीं cancer के patients देर से present कर रहे हैं अपने लक्षणों को लेके, अपने symptoms को लेके और इस कारण वर्ष उनका late presentation होने के कारण और ये of course कही न कहीं भय से related है COVID के भय से, उस कारण वर्ष कहीं न कहीं cancer का treatment उतना appropriate उनको नहीं मिल पा रहा है, कहीं न कहीं थेरपी इसमें देर हो रही है पिछले दो साल में हमने COVID-19 में ये तो जाना है कि इस से इसका एक जो रोग थाम करने का तरीका है, वो है सबसे महत्वपून वैक्सीन अगर आप वैक्सीन लगवाद चुके हैं, अगर आप वैक्सीन का अगर आप eligible हैं, प्रोफलाक्टिक डोस और बूस्टर डोस के लिए भी अगर वो लग चुका है और आपको जब भी अस्पताल आना है तो N95 मास्क पहन के सोशल डिस्टिंसिंग को मेंटेन करते हुए आना है अगर ये आप इन नॉम्स का फॉलो कर रहे हैं, तो आपको अपने कैंसर कोई भी लक्षन आपको दिखाने में रुखना नहीं चाहिए तुरंत किसी भी प्रकार से कोई भी लक्षन आ रहे हुँ वो तुरंत आपको आके दिखाने चाहिए आपका जो कैंसर का इलाज अगर चल रहा है तो उसको डिले ना करें और उसको टाइम पूरवक उसको समय के अनुसार लेते रहें प्रकार से जो है कीमोथेरपी का डोज या ऐसा डोज अपनाया जा सकता है जिसमें जो है इम्मुनो सप्रेशन यानि की इम्मुनिटी बहुत कम ना हो तो ये डिसकेशन आपको करना चाहिए अपने ऑंकॉलेजिस से दूसरा चीज एक और सुविदा उपलब्ध है मनिपल हॉस्पिटल में और बाकी अस्पतालों में भी और वो है टेली मेडिसिन का सुविदा टेली मेडिसिन यानि की आप अपने घर पे बैठके संपर्क कर सकते हैं आपके डॉक्टर से और अपनी जो भी सिम्टम्स हैं या फिर नए लक्षन हैं वो उनसे डिसकस कर सकते हैं हो सकता है हर बार टेरी मेडिसिन से आपको परिणाम ना मिल सके बट टेरी मेडिसिन एक बहुत ही उप्योगी चीज़ है अगर खास तोर पर आप फॉलो अप अगर चाते हैं और अपने डॉक्टर को एक बार दिखा चुके होते हैं तो कई बार जो है डॉक्टर आपको घर प होती है एक ऐसा प्रेस होता है जो कि जहां पे आपको सुभे आके और शाम को ही वापिस चले जाना है यानि कि आपको अस्पिताल में रात में रुकने का जरुवत नहीं है ऐसा डे केर हमारे यहां मानिपाल अस्पिताल दिली में यहां पर हम फॉलो कर रहे हैं यहां पे 15 बेड़े डे केर सेंटर है जहां पे ट्रेंड कीमो नर्सिस जो है सफलता पूर्वक कीमो थरपी देती हैं और तुरंट जो है पेशन्ट डिस्चार्ज हो जाता है अगले चार से छे घंटे में और घर पे जाके एक अच्छा हीलिंग होता है पेशन्ट का सो यह बहुत ही इ प्रीजों को मद्दे नजर अखते हुए कोविट से अब डरने का जरूरत नहीं है हां हमको साबधान और सतर्प जरूर रहना है कोविट से बट जो अन्य दिक्कते हैं चाहे वो कैंसर हो चाहे वो काडियाक हो हमको अब आगे बढ़के उनको उनका हल करना है और अपनी सेह और कुलोनोसकोपी तो यह अपने उनकोलेजिस से कैंसर विशेशक से डिसकस करें और आगे इसको आके बढ़ाएं थैंक यू